Radio Hindustan.
नमस्कार, Radio Hindustan से मैं आरजे उमा प्रभाकरन बोल रही हूँ। वैसे तो मंदिरों से जुड़े कई कहानियां, पौराणिक कथाएं हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं, परंतु आज जगन्नाथ जी का एक रहस्य हम आपके साथ साझा करेंगे। जगन्नाथ मंदिर से जुड़ी एक बेहद रहस्यमय कहानी बहुत ही प्रचलित है, जिसके अनुसार मंदिर में मौजूद भगवान जगन्नाथ की मूर्ति के भीतर स्वयं ब्रह्मा विराजमान हैं। ब्रह्मा कृष्ण के नश्वर शरीर में विराजमान थे और कृष्ण की मृत्यु हुई तब पांडवों ने उनके शरीर का दाह संस्कार कर दिया, लेकिन कृष्ण का दिल अर्थात पिंड जलता रहा। भगवान के आदेश के अनुसार पिंड को पांडवों ने जल में प्रवाहित कर दिया। उस पिंड ने लट्ठे का रूप लिया। राजा Indradyumn, जो भगवान जगन्नाथ के भक्त थे, को यह लट्ठा मिला और उन्होंने इसे जगन्नाथ की मूर्ति के भीतर स्थापित कर दिया। उस दिन से लेकर आज तक वह लट्ठा भगवान जगन्नाथ की मूर्ति के अंदर है। प्रत्येक बारह वर्ष के अंतराल के बाद जगन्नाथ की मूर्ति बदलती है, लेकिन यह लट्ठा उसी में रहता है। इस लकड़ी के लट्ठे को आज तक किसी ने अपनी आंखों से नहीं देखा है। यहाँ तक कि मंदिर के पुजारी जो इस मूर्ति को बदलते हैं, उनका भी कहना है कि उनकी आंखों पर पट्टी बांध दी जाती है और हाथ को कपड़े से ढक दिया जाता है, इसलिए वह न तो लट्ठे को देख पाते हैं और न ही छूकर महसूस कर पाते हैं। पुजारियों के अनुसार वह लट्ठा इतना सॉफ्ट होता है, अर्थात इतना कोमल होता है, मानो कोई खरगोश उनके हाथ में हो। पुजारियों का ऐसा मानना है कि अगर कोई व्यक्ति इस मूर्ति के भीतर छिपे ब्रह्म को या ब्रह्मा को देख लेगा तो उसकी तत्क्षण मृत्यु हो जाएगी। इसी वजह से जिस दिन जगन्नाथ मूर्ति बदली जाती है, उस दिन उड़ीसा सरकार पूरे शहर की बिजली बाधित कर देती है। आज तक यह रहस्य रहस्य ही रहा है कि वाकई भगवान जगन्नाथ की मूर्ति में ब्रह्मा का वास है। तो Radio Hindustan के मित्रों, अब अनुमति दीजिए उमा प्रभाकरन को, फिर मिलूंगी इसी तरह की छोटी छोटी नई नई घटनाओं रहस्यों के साथ। तब तक करते रहें काम और लेते रहें प्रभु का नाम और सुनते रहें Radio Hindustan. दोस्तों, जाते जाते इतना अवश्य कहूंगी, पानी बचाएं, पानी बचाना सिखाएं, पेड़ लगाएं, पेड़ लगाना भी सिखाएं। नमस्कार।
Radio Hindustan.